आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question says a right triangle can not have an obtuse angle. क्या right angle triangle के पास obtuse angle नहीं होता? तो हमने ये स्टेटमेंट बतानी है जो हमारे पास स्टेटमेंट गिवन है ये हमारे पास ट्रू है या हमारे पास जो स्टेटमेंट है ये हमारे पास फॉल्स है। तो हमारे पास right triangle क्या होता है? हमारे पास right triangle वो ट्रायंगल होता है जिसका जो एक एंगल की मेजरमेंट होती है वो होती है हमारे पास 90 डिग्री के इक्वल। तो हमारे पास अगर ए बी एंड सी एक right angle triangle है एंड एंगल सी जो है वो इक्वल है 90 डिग्री के, तो हमारे पास ट्रायंगल ए बी सी बन गया right angle triangle. और obtuse angle क्या होता है हमारे पास? Obtuse angle are those angles which are greater than than 90 degree. यानी obtuse angles वो एंगल होते हैं जिनका जो एंगल होता है वो 90 डिग्री से ग्रेटर होता है। यानी अगर हमारे पास ये right angle triangle है तो angle A and angle B का किसी भी एक एंगल का जो सम है वो ग्रेटर होना चाहिए 90 डिग्री के। सो, अगर हमारे पास कोई एंगल right angle triangle का ग्रेटर हो जाएगा 90 डिग्री के तो वो obtuse angle कहलाएगा। लेकिन अगर वो obtuse angle होगा तो हमारे पास जो ट्रायंगल होगा ए बी सी वो फॉलो नहीं करेगा angle sum property. Angle sum property क्या कहते हैं कि ट्रायंगल के सभी एंगल्स का जो सम है वो इक्वल होना चाहिए 180 डिग्री के। तो अगर right angle triangle का कोई एंगल हो गया obtuse angle, तो एंगल सम प्रॉपर्टी जो है वो फॉलो नहीं होगी और हमारे पास ये ट्रायंगल जो होगा वो इक्वल नहीं आएगा 180 डिग्री के। सो हम कह सकते हैं कि जो हमारे पास ये स्टेटमेंट गिवन है कि right triangle can not have an obtuse angle, ये स्टेटमेंट हमारे पास बिल्कुल सही है, यानी ये statement is true. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।